यहाँ पर बेटा Single Slit Diffraction पहले देख लेते हैं किस तरह से होती है। कुछ स्टेपल पिन लिए हैं मैंने। एक्चुअली इनका ऑब्जेक्टिव क्या है यहाँ पर कि ये एक स्लिट यानी कि बीच में से गैप छोड़ देती हैं। बहुत ही बारीक कर सकता हूँ इसको, लगभग ना के बराबर है। देखिए यहाँ पे ये मेरे पास ग्रीन लेज़र लाइट है और सामने मैंने एक पेज रखा हुआ है जिस पे अभी तो एक आपको डॉट दिख रहा है जिस तरह के लेज़र होती है। तो यहाँ अगर इससे स्लिट से क्रॉस कराया जाए तो क्या होगा वो मैंने जो ऑब्ज़र्व करना है उस पेज पर। यहाँ से कुछ ठीक नहीं आ रहा, इस तरफ से अगर करते हैं तो आप ध्यान दीजिएगा। तो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं एक बैंड जैसा आ रहा है, सेंटर में ब्राइट है और फिर एक लाइन जैसी आपको लेफ़्ट राइट में जाती हुई दिख रही है। This is the interference pattern. जबकि यहाँ पर स्लिट कितना है, स्लिट तो एक ही है। Why this is happening? अगर आपको दिख नहीं रहा है तो थोड़ा क्लोजली दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए, ये देखिए, this is the pattern coming. अब देखिए ये Single Slit था, बट जो पैटर्न आ रहा है हमारे पास वो एक इंटरफेरेंस पैटर्न आ रहा है। Single Slit से कैसे इंटरफेरेंस पैटर्न हो सकता है, ये बड़ी अजीब सी बात लगती है। तो इसी चीज़ को हमने इस Video में समझना है और अंडरस्टैंड करेंगे कि why this pattern is happening और ये किस तरह से हो सकता है। और आपको ये जो बैंड्स दिख रहे हैं, जो गैप्स दिख रहे हैं, इस पर हमें फोकस करना है, यानी कि डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस पे हमें ज़ोर देना है। और हमें जो ये जो सेंटर में जो ब्राइटनेस आ रही है, जो बिल्कुल ब्राइट स्पॉट है, इसकी विड्थ कैलकुलेट करने को सिलेबस में दिया जाता है। तो इसे बोलते हैं Central Maxima, जो सेंटर में आपको ब्राइट स्पॉट दिख रहा है और इसकी विड्थ पूछी जाती है। तो चलिए हम क्या करते हैं, यही एक्सपेरिमेंट को पहले तो कॉपी पर इस तरह से बना लेते हैं। तो यहाँ से लाइट आ रही है हमारी, जो लेज़र लाइट डाल रहे हैं, एक स्लिट से क्रॉस करती है और यहाँ सामने हमें जो पेज था यहाँ पर हमें एक ब्राइट स्पॉट मिलता है, बिल्कुल सेंटर में मिलता है, स्लिट के बिल्कुल सामने है ये। और उसके बाद भी स्पॉट्स हैं, बट बीच में क्या है, डार्क स्पॉट्स हैं। तो ये हो गया Central Maxima, इसे बोलेंगे Central Maxima. इसी की विड्थ हमें निकालनी है और इसको दिखाने का तरीका जो है हमारा वो कुछ अलग है। मतलब जो ब्राइटनेस है वो सेंटर में ज़्यादा है तो उसको एक कर्व के द्वारा हम दिखाएंगे। तो ये स्पॉट समझ नहीं आते अच्छे से, तो थोड़ा सा बस ग्राफ की फॉर्म में हम यहाँ दिखाते हैं कि इस जगह सेंटर पे सबसे ज़्यादा है और उसके बाद ये जो दो उठे हुए पार्ट्स आ रहे हैं यहाँ पर भी ब्राइटनेस है, बट बीच में आप देखें तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हुई है या ब्लैंक स्पॉट्स हैं जहाँ पर लाइट नहीं आ रही है। सो जो हमारा जो सेंटर वाला पार्ट है ये उठा हुआ इसलिए बताया है क्योंकि हम बताना चाहते हैं कि यहाँ पर हाई इंटेंसिटी ऑफ लाइट है, लाइट ज़्यादा ब्राइट है जो आपको सेंटर में दिख रहा था।
और जो ये पॉइंट है ये डार्क स्पॉट्स जो दिख रहे हैं जिसके कारण बैंड दिखते हैं, टूटती हुई लाइन दिखती है वो। और ये जो है दूसरा जो बैंड बना हुआ है इस पर लाइट है but there is less intensity, तो डॉट्स जैसे दिख रहे हैं डिफरेंट इंटेंसिटी के। अब हमारा यहाँ पर क्वेश्चन स्टार्ट होगा दिमाग में कि ये चीज़ हो ही क्यों रही है, क्योंकि डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में हमें समझ आता है एक तरफ से वेव चल रही है, दूसरी तरफ से वेव चल रही है, हमें कुछ पॉइंट्स मिलते हैं, but this is a single slit. तो ये बहुत ही अचरज होता है कि एक स्लिट में ही ऐसा पैटर्न हमें क्यों मिल रहा है। अब देखिए दो स्लिट होते यहाँ पर, अगर Single Slit नहीं होता तो यहाँ से हम वेवलेट्स हाइगन के हिसाब से बना देते, और इस तरह से जब हम बनाएंगे डायग्राम तो हम देखेंगे कि यहाँ पर हमें कुछ इंटरफेरेंस पैटर्न मिल जाएंगे। इंटरफेरेंस पैटर्न कंस्ट्रक्टिव होंगे, डिस्ट्रक्टिव होंगे, उस हिसाब से हम पैटर्न जो है सामने स्क्रीन पर जो आ रहा था वो इमेजिन कर सकते थे। तो वहाँ तो हम कर लेते हैं, but what about this single slit? यहाँ Single Slit में क्या हो रहा है? तो अभी हम क्या कर सकते हैं, हाइगन को पूछ सकते हैं। तो हाइगन एक सजेशन देता है कि you have to zoom in. ये जो आपने छोटा सा स्लिट रखा है इसको आपने जूम इन करना है तो आपको पता लग जाएगा। Now what is that. तो इसको अगर आप जूम इन करेंगे तो आप पाएंगे यहाँ तो काफ़ी पार्टिकल्स हैं, वेव के इन्फिनिट पार्टिकल्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो पार्टिकल्स हैं, many wave particles, what they will do, they will act as a source. जैसा हमें हाइगन में बताया था कि वेव का हर एक पार्टिकल एक नया सोर्स की तरह काम करता है। तो अगर ये ऊपर वाला पॉइंट ले लिया जाए तो it will create its own wavelets, और अगर सबसे नीचे वाला ले लिया जाए यहाँ पे तो वो भी अपनी वेवलेट्स बनाएगा। And yes, what we are getting sir, जैसे डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में होता था बिल्कुल वैसे ही होने लगा। यहाँ भी हमें कुछ पॉइंट्स कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के मिलेंगे। So we understand now, if you see, अगर हम बारीकी से देखें तो बहुत से पार्टिकल्स हैं और वो ही इंटरफेरेंस कर रहे हैं जिसके कारण हमें ऐसा पॉइंट मिल रहा है। Let us come back, अभी बाहर निकलते हैं यहाँ से। और अब हम, क्योंकि ये छोटा सा स्लिट तो कुछ हेल्प करने वाला नहीं है, ये कुछ समझाएगा नहीं, तो हम ये जो जूम्ड इन था, यानी कि जब हमने जूम इन किया था तब जितना गैप दिख रहा था उतना बड़ा गैप इसे कर लेते हैं, जिससे हमारी अंडरस्टैंडिंग हो। अदरवाइज़ हम कैलकुलेशन नहीं कर पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे। यहाँ पर कुछ पार्टिकल्स ड्रॉ कर लेते हैं। मैंने आठ पार्टिकल्स लिए हैं यहाँ पर, वैसे इन्फिनिट होंगे बट समझने के लिए हमें डेरिवेशन करनी है, हमें पता लगाना है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहाँ है और ये ब्राइट स्पॉट की विड्थ क्या होगी।
अब हमारा जो चैलेंज है वो ये Central Maxima जो है इसकी विड्थ पता लगाना है। So that is the challenge that can we find this width. अब यहाँ पर एक हम ट्रिक यूज़ करेंगे। देखिए ये पॉइंट कौन सा है, ये पॉइंट जो है वो फर्स्ट डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, पहली डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। अगर हमें ये पता लग जाए, सेंटर से इसका डिस्टेंस पता लग जाए, तो हम विड्थ निकाल पाएंगे। कैसे? ये डिस्टेंस मान लीजिए हमें पता लग गया, तो हम क्या करेंगे, इसको डबल कर देंगे तो मिल जाएगी विड्थ। कैसे पता लगा? छोटी सी ट्रिक है क्योंकि नीचे उसके बराबर ही होगा, तो अगर हम डबल कर देंगे तो इस जो Central Maximum है इसकी हमें विड्थ मिल जाएगी। So this is how we will use destructive interference to reach on the conclusion how much is the width. तो ये ध्यान रखना है, इस डेरिवेशन में ये चीज़ अलग है। अब ये जो ब्राइट स्पॉट्स हैं इनको हटा देते हैं और इनकी जगह पॉइंट्स ले लेते हैं, क्योंकि अब हमें पता है कहाँ पे डिस्ट्रक्टिव हो रही है, वो हम नोट डाउन कर लेते हैं। ये सेंटर था, यहाँ पर विड्थ जो है उसका सेंटर है, और ये रही हमारा पहला पॉइंट जहाँ पर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रही है। ये बात याद रखनी है कि we are searching for destructive interference. अब ये जो मिडल पॉइंट है, जो पार्टिकल है मेरा फोर्थ पार्टिकल, यहाँ से एक हम रे यहाँ बनाएंगे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस पे और ऊपर वाले पॉइंट से। अब वही जो लास्ट डेरिवेशन में हमने किया था वही यहाँ पर करना है कि चेंज इन फेज़ कितना होगा डिस्ट्रक्टिव के लिए, पाई होगा, या चेंज इन लेंथ की बात करें तो जो वेवलेंथ है उसका हाफ। समझिए यहाँ पर सेम ही बात है, एक वेव लैम्डा की होती है तो टू पाई एंगल लेती है, तो अगर लैम्डा बाई टू होगी तो that will take only pi. तो दोनों सेम ही बात है, या तो फेज डिफरेंस पाई का हो या डेल्टा एल जो हो वो लैम्डा बाई टू हो। थोड़ा जूम्ड इन देखते हैं। अब इस ट्रायंगल पे थोड़ा सा फोकस करना है हमें। ये हो गई विड्थ ऑफ स्लिट, क्योंकि Single Slit ही है तो यहाँ डब्ल्यू यूज़ कर रहे हैं, स्मॉल डी नहीं यूज़ कर रहे। So this is our width of single slit. अच्छा, तो पर हमने जो भेजी थी रेस उनके बीच में डिस्टेंस कितना हो गया, that will be W by two. वैसे ही नॉर्मल ड्रॉप कर देते हैं तो ये जो पार्ट होगा ये हमें मिल जाएगा क्या, डिफरेंस इन लेंथ। अब थोड़ा सा ज्योमेट्री यूज़ करेंगे। ये जो मिडल रे है ये हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ एंगल बना रही होगी यहाँ पर, तो हम वो ड्रॉ कर लेते हैं that this will be the equal to theta. जैसे लास्ट डेरिवेशन में किया था, तो ये जो ट्रायंगल बनेगा इसका भी ये एंगल थीटा होगा।
और वैसे ही हमने साइन थीटा कैलकुलेट करना है। साइन थीटा क्या होगा, यहाँ पर डेल्टा एल, क्योंकि सामने है एंगल के, देखिए वो triangle, divided by W by two. Delta L क्या है, lambda by two, lambda by two divided by W by two, हमें सिर्फ लैम्डा डिवाइडेड बाय डब्ल्यू मिल जाएगा। डब्ल्यू को दूसरी साइड ले जाते हैं तो W sine theta is equal to lambda हो जाएगा। इसको एक और तरीके से लिख देते हैं, वन इंटू लैम्डा लिखते हैं। क्यों? यहाँ पर वन क्या बता रहा है? वन बताने की ज़रूरत यह है कि ये फर्स्ट डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस निकाली है हमने, इसीलिए फर्स्ट बता सकते हैं। सेकंड के लिए क्या होगा? सेकंड के लिए W sine theta will be equal to two lambda. इसी तरह से चलता जाएगा। तो हमें याद रखना है कि ये जो एक्सप्रेशन हमने डेवलप किया है W sine theta is equal to one lambda, ये फर्स्ट के लिए है, फर्स्ट डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए है। अब इससे आगे कैसे सॉल्व करते हैं हम? अगर स्मॉल एंगल्स हों तो साइन थीटा थीटा के बराबर होता है, तो it will be just multiplication of W into theta is equal to lambda. And now we will solve for this कि थीटा को कैसे सॉल्व करें। कोई भी एंगल होता है, थीटा होता है, वो आर्क बाय रेडियस होता है। आर्क ये होगी, कैसे? आपने वही लाइन जिससे एंगल थीटा लिया है, देखिए वो एक रेडियस होता और ये एंगल बहुत छोटा होता तो ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन ही मिलती है हमें। यानी कि ये जो डी डिस्टेंस हम लेते हैं वो बराबर होगा इसके। आप बोलेंगे सर वो तो थोड़ा सा ज़्यादा है। स्मॉल एंगल्स के लिए हम अजम्पशन रखेंगे कि इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो radius will be D and the arc is the width which we are going to calculate, जो हमें कैलकुलेट करनी है कि फर्स्ट डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की सेंटर से कितनी दूरी है। तो इसको बीटा मान लेते हैं और अब इससे आगे सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब थीटा की जगह हम क्या ले सकते हैं, beta is the arc and this is radius, जो डी के बराबर होगा फॉर स्मॉल एंगल्स। तो बीटा बाय डी हो जाएगा, तो W into beta by D capital D is equal to lambda. अगर बीटा के लिए सॉल्व करना है तो लैम्डा डी, क्योंकि डी दूसरी तरफ जाके ऊपर आ जाएगा, डिवाइडेड बाय डब्ल्यू। हमें ये याद रखना है ये बीटा डबल स्लिट की तरह कंस्ट्रक्टिव के लिए नहीं है, ये हमारी पहली डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फार्मूला है। ये थोड़ा सा ख्याल रखना है जिससे कंफ्यूजन ना हो। तो अब आ जाते हैं जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव था, we wanted to calculate the width of central maxima. जो सेंटर में ब्राइट पॉइंट आपको दिख रहा था पेज पर, उसकी विड्थ कितनी होगी।
तो अब बीटा की जगह lambda capital D divided by W को लिख देना है और अगर इसका डबल कर लें तो विड्थ मिल गई। सिंपल है, यही तो हमने ट्रिक यूज़ की थी। <clears throat> क्योंकि देखिए यहाँ पर विड्थ जो है वो ये जो डिस्टेंस है सेंटर से ऊपर तक का, उसका डबल होगा। तो ये याद रखना है एक्सप्रेशन, आप इस तरह से याद रखिए lambda D divided by W multiplied by two, जिससे आपको याद रहे कि हम किस चीज़ से निकाल रहे हैं, इसको डबल किसे कर रहे हैं। तो चलिए अब रिवाइज़ कर लेते हैं क्या किया। Single Slit में इंटरफेरेंस ही क्यों हो रहा है, क्योंकि अगर आप स्लिट को ध्यान से देखेंगे बहुत से पार्टिकल्स हैं, वो ही वे पार्टिकल्स आपस में इंटरफेरेंस कर रहे हैं। First point was that. फिर हमने उसी तरह से जिस तरह से डबल स्लिट में हमने वो एक ट्रायंगल बनाकर डेल्टा एल कैलकुलेट कर कर फिर हमने डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फॉर्मूला निकाला यहाँ पर, ना कि कंस्ट्रक्टिव के लिए। ये चेंज हो गया इस डेरिवेशन में। फिर हम ये जो विड्थ है सेंटर ऑफ मैक्सिमा की निकाल लेते हैं डबल करके, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को जस्ट डबल कर देते हैं तो हमें विड्थ मिल जाती है। एक और क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए छोड़ता हूँ, अगर मैं उस स्लिट की विड्थ कम करूँ, ठीक है, जो W है यहाँ पर इस एक्सप्रेशन में, इसकी अगर विड्थ मैं कम करूँ तो आपको क्या लगता है वो जो ब्राइट स्पॉट की विड्थ है, Central Maxima है, वो बढ़ेगा कि घटेगा? आंसर इसी फॉर्मूले में है।